नमस्कार दोस्तों, KHELO INDIA NEWS पर आपका स्वागत है और हम आज चर्चा करने जा रहे हैं Delhi sports school, Delhi sports university पर। स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी को लेकर कुछ गंभीर जो शिकायतें हैं वो पेरेंट्स की तरफ से आई हैं और हमने इस पर दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल और दिल्ली sports university के अधिकारियों से, प्रिंसिपल, डिप्टी रजिस्ट्रार, उन लोगों से चर्चा भी की इस विषय पर। लेकिन जो लेकिन जो हालांकि जो प्रॉब्लम्स हैं वो हम डे वन से, जब से स्कूल स्टार्ट हुआ और सिलेक्शन प्रोसेस शुरू हुआ तो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हम लगातार देखते आ रहे हैं। लेकिन क्योंकि अपने आप में ये एक पहला स्पोर्ट्स स्कूल है हिंदुस्तान में, पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है और इस पर किसी सरकार ने सोचा नहीं है, लेकिन इस सरकार ने इस पर सोचा भी और उसको कार्यान्वित भी किया, उसको इम्प्लीमेंट भी किया और स्कूल जो है वो शुरू हो चुका है। हालांकि कुछ समस्याएं जो आ रही हैं, लगातार आ रही हैं और उनमें स्कूल जो है वो इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश कर रहा है, उनको सॉल्यूशन जो है उनका ढूंढ रहा है। लेकिन जो कुछ रिसेंट पिछले दो तीन दिनों से जो हमारे पास पेरेंट्स के फ़ोन आ रहे हैं, जो बच्चों के जो माता पिता हैं उन्होंने कुछ गंभीर आरोप जो हैं वो दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल पर लगाए हैं। उसमें से अगर मैं बात करूं तो जो एक मेडिकल की जो समस्या है वो थोड़ा सा गंभीर है और एक बच्चा अगर मैं कहूं तो आई सी यू में है, पिछले कुछ एक हफ्ते से राजस्थान जयपुर में हॉस्पिटल में है, आई सी यू में है। हमारे पास दो तस्वीरें भी वहां से आई हैं और हालांकि ये कहना बहुत मुश्किल है अभी क्योंकि इस पर जांच कराए जाने की जरूरत है और सीधा दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल पर आरोप लगाना तब तक मुश्किल होगा जब तक जांच से कुछ निकल के नहीं आता कि इसके पीछे कारण क्या रहे हैं, कोई प्री मेडिकल हिस्ट्री रही है या वहां पर कोच की वजह से जो है वो एक्सेस फिजिकल एक्टिविटी या उसको दौड़ाया गया उस वजह से वो प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हुई। ये एक जांच का विषय है और जो पेरेंट हैं वो ऑन रिकॉर्ड ऑन कैमरा भी ये सब बातें कहने के लिए तैयार हैं। और हालांकि मैं अगर गलत नहीं हूं, जहां तक मुझे याद है तो शायद उन्होंने कुछ लीगल रास्ता भी जो है वो अडॉप्ट करने की बात कही थी। एक बार मुझे फिर से शायद चेक करना पड़ेगा, उनके जो मैसेजेस आए और जो उनसे बातचीत भी रिकॉल करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर इस तरीके की बातें हैं, अगर बच्चा एक आई सी यू में जाता है और उसके पीछे की अगर वजह नहीं ढूंढी जाती है तो ये समस्या जो है वो दूसरे खिलाड़ियों के साथ भी हो सकती है।
इसी वजह से जो है वो पेरेंट डरे हुए हैं। और मैं आपको बता दूं कि जब मेरे पास पिछले दो दिन से ये सब इंफॉर्मेशन आ रही थी तो कल एक और आज शायद सुबह आज एक और बच्चे के बात सामने आई कि एक और बच्चे के साथ जो है वो सेम प्रॉब्लम हुई है। हालांकि वो इतना सीरियस नहीं हुआ है, लेकिन डॉक्टर ने जो है वो दस दिन का रेस्ट के लिए बोला गया है और अगर इम्प्रूवमेंट नहीं होती है तो एम आर आई वगैरह करवाई जाएगी। तो ये अपने आप में एक बहुत गंभीर विषय है, वाकई ही में बहुत एक चिंताजनक बात है। और दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल, sports university के अधिकारियों को और यहाँ तक कि अगर इतना सीरियस मैटर हो चुका है तो मुझे लगता है कि दिल्ली सरकार और दिल्ली के शिक्षा मंत्री जो हैं उन्हें इंटरवीन करना चाहिए और इस पर जांच करनी चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पर बच्चों को ओलंपिक चैंपियन बनाने की बात कर रहे हैं। हम यहाँ से जो खिलाड़ी हैं उनको एक अलग लेवल तक ले जाने की बात कर रहे हैं कि उनको शिक्षा और उनकी जो ट्रेनिंग है वो इस तरीके से करवाएंगे कि वे यहाँ से हम ओलंपिक चैंपियन जो हैं वो निकाल सकें। और इस पर जो है वो दिल्ली सरकार हालांकि पैसा सारा खर्च कर रही है, बच्चे से कुछ चार्ज नहीं किया जा रहा है, कोई boarding, lodging, tuition fees, sports training fees, किसी तरह का कुछ पैसा नहीं लिया जा रहा है। सारा पैसा हालांकि दिल्ली सरकार खर्च कर रही है। तो हमारा जो दिल्ली सरकार जो है उस पर किसी तरह का कोई शक शुबा नहीं है, उनकी इंटेंशन जो है वो उनकी इंटेंशन अच्छी हो सकती है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो एजुकेशन स्टार्ट होने, एडमिशन जब शुरू कर दिए गए, बच्चों को जब हॉस्टल में आना शुरू हो गया तो उससे पहले कर देनी चाहिए थी। जैसे स्कूल में वो अभी वॉशिंग मशीन अरेंजमेंट नहीं है तो बच्चों को कपड़े खुद धोने पड़ रहे हैं, और आप समझ सकते हैं कि छोटे बच्चे हैं और अगर उन्हें खुद कपड़े धोने, जो उन्होंने शायद अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं किया, कुछ बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने कभी, ऑब्वियस है कि छः साल के बच्चे से आप कपड़े नहीं धुलवाएंगे, तो वहाँ पे ये एक समस्या सामने आई। और मेरी जब बातचीत हुई तो वॉशिंग मशीन का इंतजाम जो है वो ऑलरेडी कर लिया गया है, एक कंपनी से टाई अप किया गया है और जल्दी वॉशिंग मशीन जो है वहाँ पे इंस्टॉल होने वाली है। और सबसे बड़ी जो मैंने आपसे बात की कि मेडिकल फैसिलिटी की अगर हम बात करें तो मेडिकल फैसिलिटी का इंतजाम भी शायद हॉस्पिटल से टाई अप और जो आपने बाद में किए गए, मेरे पास कल एक कॉपी जो है वो प्रोवाइड करवाई मुझे दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल की तरफ से, और ना आसफ अली एक हॉस्पिटल है, दिल्ली का बड़ा हॉस्पिटल है, उनसे टाई अप हुआ और प्रायोरिटी पे जो है वो रेगुलरली इन बच्चों को वो देखेंगे जो दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल के हैं। इसके अलावा हिंदूराव हॉस्पिटल से उनका टाई अप शायद अभी साइन नहीं हुए हैं और सब बातचीत जो है वो फाइनल हो चुकी है और डॉक्यूमेंट साइन होने रह रहे हैं जो कि हॉस्पिटल की तरफ से पेंडिंग है। और ये हॉस्पिटल मैं आपको बता दूं कि दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पे है। दूसरा बड़ा एक हॉस्पिटल जो तीन हॉस्पिटल से टाई अप किया है, जो ये एक तीसरा हॉस्पिटल मैं बता रहा हूँ, ये संत परमानंद हॉस्पिटल है, बड़ा हॉस्पिटल है, वेल इक्विप्ड प्राइवेट हॉस्पिटल है, सरकारी नहीं है, और अच्छा बहुत बेहतरीन हॉस्पिटल है। और जिस दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल के प्रमाइसिस में आप गए होंगे उसी रोड पर ये सात सौ आठ सौ मीटर के हार्डली डिस्टेंस पे ये स्कूल मौजूद है। तो फौरी तौर पे जो एक ज़रूरत पड़ती है अगर किसी मेडिकल इमरजेंसी की, तो बच्चों को वहाँ पे ले जाया जा रहा है। बहुत बेहतरीन हॉस्पिटल है। तो लेकिन जो सबसे बड़ी एक जो समस्या मैं आपको बताऊं कि पेरेंट्स के दिमाग में जो एक डर बैठा हुआ है वो ये है कि हॉस्पिटल में immediate facility, immediate medical facility का कोई भी इंतजाम नहीं है। अगर बच्चों को किसी तरीके की कोई मेडिकल रिक्वायरमेंट होती है तो जो स्कूल के वार्डन हैं वो बच्चे को जो नियरेस्ट हॉस्पिटल है वहाँ पर लेके जाते हैं। वार्डन जो है वो केयरिंग है और बच्चों का बहुत ध्यान रख रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो मुझे बताया गया कि वार्डन जो है अगर वो बच्चे को लेके जाती है तो दस पंद्रह से बीस मिनट का समय उसमें लग जाता है, और इन बिटवीन अगर कोई सीरियस अगर हादसा होता है तो शायद फौरी तौर पर कोई मेडिकल फैसिलिटी जो है वो स्कूल में इंतजाम नहीं है, कोई नर्स नहीं है, कोई जो है वो फर्स्ट एड का किसी तरह का इंतजाम जो है वो मुझे बताया गया कि वहाँ पे नहीं है। और मतलब बेसिक जो मेडिकल रिक्वायरमेंट अगर कोई इमरजेंसी, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जो प्लेयर हैं वो रेगुलर फील्ड में प्रैक्टिस करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, और इस दौरान चोटें जो हैं वो लग सकती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। खिलाड़ी जो है इन चोटों से रोज रूबरू होते हैं, और आपने इवन देखा होगा कि जो ओलंपिक खिलाड़ी तक हैं वो कई बार ऐसा हो जाता है कि हमारे खिलाड़ी जो हैं वो बड़े टूर्नामेंट नहीं खेल पाते, इंजरी की वजह से जो है उनको रेस्ट पे जाना पड़ता है। तो जो बच्चे नए हैं उनके साथ तो ये अक्सर जो है वो होता रहता है। और अगर ये सीरियस इशू होता है, जैसे कि मुझे बताया गया कि राजस्थान के जयपुर में बच्चा जो है वो एक हॉस्पिटल में है, तो क्या अगर वहाँ पर कोई मेडिकल फैसिलिटी होती, वहाँ पर कोई नर्स होती, कोई मेडिकली ट्रेंड वहाँ पर स्टाफ होता, तो क्या फौरी तौर पर इमीडिएटली उसका वहाँ पर कुछ ट्रीटमेंट किया जा सकता था? ये तो अभी इंक्वायरी के बाद मैंने बताया कि चीज़ें सामने आएंगी कि इसके पीछे के कारण क्या हैं। लेकिन पेरेंट्स का जो एक डर है बहुत वाजिब है कि अगर बच्चे जो वहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं और चोट लगने के खतरा जो है वो हमेशा बना रहेगा। और क्योंकि आप समझें कि बच्चे और ये पेरेंट जो हैं ये कभी अलग नहीं रहे हैं, या शायद हो सकता है एक दो दिन के लिए कहीं रिश्तेदार के पास गए हों, लेकिन इतने लंबे समय के लिए आप समझ सकते हैं कि जो बच्चा सिक्स क्लास में आया है वो दस बारह साल का बच्चा अगर पेरेंट से अलग होता है तो पेरेंट और बच्चा साइकोलॉजिकली आप देखें, मेंटली शायद दोनों डिस्टर्ब रहेंगे, वो समय लगेगा उनको वहाँ पर एडजस्ट होने में। और तो मैं तो कहूँगा कि शायद काउंसलिंग की ज़रूरत भी है इसमें, बच्चों को भी और पेरेंट को दोनों की काउंसलिंग किए जाने की ज़रूरत है। जब हम इतना बड़ा सपना देख रहे हैं, ओलंपिक चैंपियन निकालने का सपना यहाँ से देख रहे हैं, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है, बहुत सारे लोगों ने कभी सोचा नहीं। हालांकि शायद चीन में अगर हम बात करें तो ये एक बहुत कॉमन है, छोटे बच्चे को पाँचवें चौथे पाँचवें पाँच साल के बच्चे को ही ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी जाती है। दस बारह साल का बच्चा तो वहाँ पर ट्रेन हो जाता है, तो वहाँ पर बड़ी बात नहीं है। लेकिन हिंदुस्तान में शायद ऐसा कहीं हुआ नहीं है और इस तरीके की जो एक नया एक्सपीरियंस है और इस पर दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल को सोच विचार करना चाहिए और वहाँ पर इमीडिएट मेडिकल फैसिलिटी का इंतजाम करना चाहिए। इसी डर की वजह से जो है कुछ पेरेंट्स शायद अपने बच्चों को वहाँ से निकालने वाले हैं। जहाँ तक मेरी जानकारी जितनी मुझे मिली है, शायद दो तीन बच्चे वहाँ से अगले कुछ दो चार दिन के अंदर विड्रॉ करेंगे। और दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल को भी इस बात का एक डर था क्योंकि कुछ बच्चे पहले छोड़कर जा चुके हैं, तो क्योंकि दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल हर बच्चे पर जो है वो खर्चा करती है और लाखों रुपए का खर्चा जो हो रहा है उन पे, तो दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल को भी डर है कि हम यहाँ पर चार महीने छः महीने ट्रेनिंग दें, उस बच्चे पर चार पाँच लाख रुपया खर्च कर दें और उसके बाद वो बच्चा छोड़कर चला जाए। तो बेहतर है कि जो बच्चा छोड़कर जाना चाहते हैं वो अभी चले जाएं। और पंद्रह अक्टूबर की जो है वो डेट उन्होंने दी है कि अगर कोई बच्चा छोड़ के जाता है तो हम कोई ऑब्जेक्शन नहीं करेंगे, किसी तरह का चार्ज नहीं लेंगे। लेकिन अगर पंद्रह तारीख पंद्रह अक्टूबर के बाद कोई छोड़ के जाता है तो दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल उस पर पर डे के हिसाब से जो खर्चा आ रहा है, कॉस्टिंग आ रही है, या एक अमाउंट जो है वो जो भी दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल डिसाइड करेगा। जो मैं बैठा हुआ बातचीत कर रहा था तो मुझे शायद ऐसा लगा कि आठ सौ हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से वो चार्ज कर सकते हैं। और ये चार्ज जो है वो उस दिन से लगेंगे जब से आपने स्कूल में एडमिशन लिया, और जिस दिन आप स्कूल छोड़कर जाएंगे वो कॉस्ट जो है वो आपसे ली जाएगी। अब कुछ पेरेंट ऐसे हो सकते हैं जो फाइनेंशियली साउंड नहीं है, जिनके पास ऐसा पैसा इतना पैसा नहीं है और उन्हें डर है कि अगर महीने दो महीने चार महीने बाद छोड़ के जाना पड़े और उनसे स्कूल ने लाख दो लाख तीन लाख रुपए डिमांड कर ली तो उनके पास इतना पैसा नहीं है। अगर इतना पैसा होता तो वो शायद कहीं प्राइवेट स्कूल में ही उनको पढ़ा रहे होते और उनकी प्राइवेट कोचिंग करवा रहे होते। तो इस डर से कुछ लोग जा सकते हैं और कुछ पेरेंट जो बहुत ज़्यादा वरीड हैं, जो बहुत ज़्यादा अभी भी जो है वो डरे हुए हैं कि बच्चे को शायद जो वहाँ पर डे टू डे लेवल पे जो फैसिलिटीज़ चाहिए और उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है अगर मेडिकल फैसिलिटी अगर कुछ रिक्वायरमेंट हो जाती है तो वो मेडिकल रिक्वायरमेंट वहाँ पे है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी दो तीन बच्चों को मेडिकल प्रॉब्लम की वजह से वहाँ से स्कूल से जाना पड़ रहा है और ये सब चीज़ें उस ग्रुप में जो है वो शेयर हो रही हैं। तो कुछ लोग जो हैं जिनके बच्चे छोटे हैं और कभी अलग नहीं हैं, वो बहुत इस बात से डरे हुए हैं। संभावना है कि वो बच्चों को वहाँ से विड्रॉ करेंगे। और मैं और भी अगर कोई लोग ऐसे हैं जो बच्चों को विड्रॉ करना चाहते हैं, मेरी उनसे एक रिक्वेस्ट है कि आप बेहतर है कि स्कूल जाएं, वन टू वन बात करें स्कूल मैनेजमेंट के साथ और चीज़ों को समझने की कोशिश करें और देखें कि क्या जेन्युइनली स्कूल जो है उस पर कुछ कार्रवाई कर रहा है, उसका सॉल्यूशन निकाल रहा है। क्योंकि बच्चों का ये एक ड्रीम था, पेरेंट्स का भी ड्रीम था कि ऐसा कोई स्कूल हिंदुस्तान में शुरू हुआ है जो यहाँ से ओलंपिक चैंपियन तैयार करेगा और वो भी बिना किसी खर्चे के, बिना कॉस्ट के। आप समझे कि पंद्रह हजार बच्चों ने इसके लिए जो है वो ट्रायल दिए, जिसमें से दो सौ बच्चे वहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं और उनमें से एक आपका बच्चा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप किसी तरह का कोई मेडिकल प्रॉब्लम की वजह से रिस्क लें। बच्चे के लाइफ जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, खेल हो या पढ़ाई हो, उससे ज़्यादा बच्चे की लाइफ इम्पोर्टेंट है। तो आप एक बार ज़रूर इस पर सोच विचार करें और स्कूल जो हैं उनसे, अधिकारियों से बातचीत कर कर यदि आपको लगता है कि स्कूल इस पर कुछ कार्रवाई नहीं कर रहा है और कोई सोल्यूशन निकलने वाला नहीं है, तो आप बेशक विड्रॉ कर सकते हैं। उसमें कोई किसी तरह का मैं मानता हूं कि रिस्क नहीं लेना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो है वो दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल को भी समझना पड़ेगा कि अगर बच्चे विड्रॉ कर रहे हैं तो उसके पीछे की जो समस्याएं हैं उनका सॉल्यूशन जो है वो हमें ज़रूर निकालना पड़ेगा। कुछ पेरेंट्स को की जो शिकायत है वो कोचेज़ को लेकर भी एक शंका थी। मैं मुझे ध्यान है जब मैं एडमिशन के समय पर हम वहाँ पर मौजूद थे स्कूल में, तो कुछ पेरेंट्स को था कि वो जाना चाहते कि, कि कौन से कोचेज़ को हायर किया गया है, किस लेवल के कोचेज़ हैं। हमसे उन्होंने शंका जताई और इवन हमसे उन्होंने रिक्वेस्ट की कि आप कोचेज़ के बारे में जानकारी प्रोवाइड कराएं कि जो कोचेज़ हैं वो किस लेवल के कोचेज़ हैं, क्या वो कोचेज़ कैपेबल हैं या नहीं हैं। इसमें टेनिस भी एक है, शूटिंग है। तो लेकिन जितना मुझे पता लगा कुछ पेरेंट्स से, स्कूल से भी मेरी बातचीत हुई, तो कोचेज़ को लेकर तो शायद पेरेंट्स और स्कूल दोनों सेटिस्फाइड हैं। हालांकि ये ज़रूर मुझे सुनने को मिला कि शायद कोचेज़ को उतनी सैलरी नहीं मिल पा रही है जितनी उनको सैलरी बाहर मिलती है, और जो उनका कॉन्ट्रैक्ट है वो कॉन्ट्रैक्ट भी एक साल के लिए है और एक साल के बाद क्या होगा ये डर शायद कोचेज़ के दिमाग में हो सकता है कि हम एक साल यहाँ पर मेहनत करते हैं, उसके बाद अगर कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने के बाद रिन्यू नहीं होता है तो हमें फिर से नया स्कूल, नई जगह ढूंढनी पड़ेगी जॉब के लिए। लेकिन आप एक चीज़ समझें कि अगर ये आज कॉन्ट्रैक्ट पाँच साल सात साल का कर लिया जाता और जो स्कूल है वो सेटिस्फाई नहीं है कोच से, तो वो भी अपने आप में एक समस्या है, क्योंकि जो एक ड्रीम लेकर जो चल रहा है, एक जो मोटिव स्कूल लेकर चल रहा है, उसको जो है वो फुलफिल करने में कोचेज जो हैं वो बड़ा इम्पोर्टेंट रोल निभाने वाले हैं। और यही एक कारण है कि कोचेज की सैलरी जो है वो अच्छी होनी चाहिए, ताकि जो अच्छे कोच हैं वो स्कूल से जुड़ें। और इस पर हम दो चार दिन में और जानकारी इकट्ठी करके और फिर आप तक लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन फिलहाल जितनी जानकारी मुझे मिली है कि कोचेज से लोग सेटिस्फाइड हैं, लेकिन मेडिकल फैसिलिटी को लेकर एक सबसे बड़ा जो डर है वो बना हुआ है। और तीन हॉस्पिटल ज़रूर टाई अप कर लिया है स्कूल ने, लेकिन स्कूल के अंदर ट्रेंड नर्स जो है या ट्रेंड मेडिकल स्टाफ होना जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। और एक जानकारी जो मुझे सारे सिनेरियो में दिखाई दे रही है वो ये भी है कि जो वहाँ पे वार्डन है वो वार्डन नो डाउट बहुत केयरिंग है, बहुत अच्छा फीडबैक है पेरेंट की तरफ से, बहुत ध्यान रख रहे हैं बच्चों का, लेकिन कहीं ना कहीं मेडिकल इश्यूज को लेकर उनके दिमाग में भी कहीं खटका है कि यदि कोई ऐसा हादसा हो जाता है और उसको ठीक से समय रहते डील नहीं कर पाए, उतनी फैसिलिटी ना होने की वजह से, तो शायद वार्डन भी जो हैं वो उन पर भी एक तलवार लटकी हुई है और वो भी इसमें फंस सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर मैं देखूं तो स्कूल में जो स्टाफ है जो वो कहीं एक कॉन्फिडेंस जो है वो उसमें कहीं कमी दिखाई दे रही है। तो ये थोड़ा सा जो स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन, यूनिवर्सिटी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्हें इसको सीरियसली लेना पड़ेगा और अपने स्टाफ से बैठकर बातचीत करनी पड़ेगी और जानकारी इकट्ठी करनी पड़ेगी और इन चीज़ों का सॉल्यूशन निकालने की ज़रूरत है, क्योंकि लाइफ जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट है, बाकी चीज़ें जो हैं वो बाद में है। तो आपके सजेशन जो हैं वो आते रहे हैं हमारे पास और मैं उम्मीद करूंगा कि आपके सजेशंस, कंप्लेंट्स जो हैं वो आते रहेंगे और इस तरीके की जो चीज़ें हैं ये वाकई गंभीर हैं और इन मुद्दों को सामने रखना हमारी जिम्मेदारी है। हम ना तो किसी के खिलाफ हैं ना किसी के पक्ष में हैं। हमारी जिम्मेदारी बनती है कि जो चीज़ें सोसाइटी के लिए ठीक नहीं हैं और एडमिनिस्ट्रेशन की जहां पर कमी है उसको हम जो है वो सामने लेके आएँ और एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी बनती है कि वो इन चीज़ों को दूर करें और जो आम जनता है, पेरेंट्स हैं, उनका भरोसा जीतें।
तभी संभव हो पाएगा कि अगर पेरेंट कॉन्फिडेंट हैं, अगर बच्चे कॉन्फिडेंट हैं, तभी आप जो है वो ओलंपिक खिलाड़ी जो है वो यहाँ से निकाल पाएंगे। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में इस तरीके की जो समस्या हैं उस पर गंभीर रूप से विचार कर आप इनका सॉल्यूशन निकालेंगे। और हम हमेशा जो है वो स्कूल के और पेरेंट्स के संपर्क में बने रहेंगे और कोशिश करेंगे कि दोनों का आपस में जो है वो कम्युनिकेशन जो है वो होता रहे, ताकि दोनों को एक दूसरे की जानकारी मिलती रहे और हम यहाँ से जो है वो आप जो एक सपना दिल्ली सरकार का है ओलंपिक चैंपियन निकालने का, उसमें हम कामयाब हो पाएँ और दिल्ली से जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर खिलाड़ी जो हैं वो मेडल जीत कर लाएं, ओलंपिक टूर्नामेंट में मेडल लेके आएँ और देश का नाम रोशन करें। लेकिन इसके लिए ज़रूर जो है वो हालांकि थोड़ा समय देने की आवश्यकता है दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल और स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी को, लेकिन अनुरोध ये रहेगा कि जो बेसिक चीज़ें हैं, जो मेडिकल से रिलेटेड, लाइफ से संबंधित जो खतरे पेरेंट्स हो गए हैं, उसका जो है वो इमीडिएट जो है वो रिजॉल्व की जानी चाहिए और ऐसा होगा भी। तो और जानकारी के साथ हम जल्द आपके पास आएंगे, जल्द हाजिर होंगे और जानकारी लेकर, और कोशिश करेंगे कि अगले दो चार दिन में कोचेस से रिलेटेड हम जानकारी कलेक्ट करें और एक जो कंप्लेंट है, जिस कोच की कंप्लेंट है, उससे भी हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। और अगर पेरेंट्स को अभी भी लगता है कि स्कूल इस पर सुनवाई नहीं कर रहा है तो आप जो है वो डायरेक्ट बात करें, स्कूल के साथ डायरेक्ट बात करें, और उसके बावजूद भी कोई अगर सोल्यूशन नहीं दिखाई देता है तो आप सीधा जो दिल्ली के शिक्षा मंत्री हैं उनसे सीधा संपर्क, उन तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं। और यकीन मानिए कि जितना हम नोटिस किया है, हमने नोटिस किया है, हम देख रहे हैं कि दिल्ली सरकार इन चीज़ों को लेकर बहुत क्लियर है और उनका रवैया बहुत सख्त है, क्योंकि जब इतना बड़ा ड्रीम देखा है और पैसा खर्च किया जा रहा है और उसमें अगर कोताही होती है तो वो शायद दिल्ली सरकार जो है वो बर्दाश्त नहीं करेगी। और क्योंकि दिल्ली सरकार जो है स्कूलों को लेकर जो है वो बहुत अपना गुणगान करती है और दिल्ली के स्कूलों में जो है वो बदलाव भी आया है, देश और दुनिया के लोग देखने आते हैं, तो दिल्ली सरकार नहीं चाहेगी कि जो है वो इस तरीके की जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी वजह से जो उनकी एक बनी बनाई इमेज है वो ख़राब हो जाए। तो आप दिल्ली के शिक्षा मंत्री से भी सीधा उन तक पहुंच सकते हैं, उन्हें मेल कर सकते हैं। और फिर से एक बार जो है वो डिपार्टमेंट जो है दिल्ली स्पोर्ट्स स्कूल और दिल्ली sports university के अधिकारी हैं, उनसे उम्मीद है कि आप जल्द से जल्द इन चीज़ों को रिजॉल्व करेंगे। अगली वीडियो अगली जानकारी तक के लिए हम आपसे अलविदा चाहेंगे। फिर से नई जानकारियों के साथ आपके पास हाजिर होंगे। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। वीडियो लाइक करना ना भूलें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और आपके कमेंट्स जो हैं वो हमें मिलते हैं, अपने कमेंट्स जो हैं वो भेजते रहिए ताकि हम आपके कमेंट्स जो हैं वो रिलेटेड जो अधिकारी हैं उन तक पहुंचा पहुंचा सकें। तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।